नमस्ते दोस्तों, मैं POONAM, मेरे चैनल GHAR KI RASOI में आपका स्वागत है। Happy chocolate day to all. और आज हम बनाने जा रहे हैं chocolate day special biscuit chocolate. और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे फटाफट बनाना सीखते हैं। और ये हमने पानी को गर्म कर लिया है और हमने लिया है डेढ़ सौ ग्राम डार्क कंपाउंड चॉकलेट और इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसे हमें डबल बॉयलर पे मेल्ट करना है और ये देखिए हम इसे मेल्ट कर रहे हैं और ये लगातार आप चलाते रहिए वरना आपकी चॉकलेट जल सकती है। इसके बाद हमें लेना है Oreo Biscuit और इसमें से एक पीस हम Oreo Biscuit ले लिए हैं और इसे ओपन कर देंगे। और इसके अंदर हमें लगाना है जो आइसक्रीम स्टिक होती है उसको लेना है और उसे इस मेल्टेड चॉकलेट में डिप करना है और बिस्किट के बीचों बीच में हम इसे लगा देंगे। और इसके बाद दूसरा जो बिस्किट है इसके ऊपर रख देंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से कीजिए। और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे जिससे ये सेट हो जाए। और ये जो हमारी मेल्टेड चॉकलेट है इसमें हमें इसको डिप करना है और ये देखिए चारों तरफ अच्छी तरीके से कवर करते हुए इसे डिप कीजिए। और इसके बाद हमें एक बटर पेपर लेना है, उसके ऊपर इसे रख देना है और इसके ऊपर से कोई भी स्प्रिंकल आप लगा सकते हैं, जो भी आपके पास स्प्रिंकल अवेलेबल हो। तो ये हम कलरफुल स्प्रिंकल इसके ऊपर लगाएंगे और ऐसे ही हम सारे chocolate Biscuit तैयार कर लेंगे और इसके ऊपर जो भी स्प्रिंकल है उसे लगा लेंगे। हम इस पे कलरफुल और ये देखिए वाइट वाले स्प्रिंकल है उसे लगा रहे हैं। और ये देखिए हमारे सारे जो चॉकलेट है वो रेडी हो चुका है और इसे हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट भी करने दिया था। और ये देखिए बटर पेपर पे बहुत ही इजीली ये निकल जाता है और ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा बन के रेडी हो चुका है। तो इस चॉकलेट डे पे आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। इससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए POONAM GHAR KI RASOI।